इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं class 5 math का chapter 12। चैप्टर का नाम है आयतन। तो आयतन की परिभाषा सबसे पहले पढ़ते हैं। तो कोई वस्तु जितनी जगह घेरती है उसे उस वस्तु का आयतन कहते हैं। कोई वस्तु जितना जगह घेरेगा उसे उस वस्तु का आयतन कहते हैं। चलिए अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। लिखा हुआ उस वस्तु पर घेरा लगाइए जो ज़्यादा जगह घेर रही है। तो कौन वस्तु ज़्यादा जगह घेरेगी? जो आकार में बड़ी है। जो वस्तु आकार में बड़ी होगी उसमें घेरा लगा देंगे। तो यहाँ पर दो वस्तु दिया हुआ है, कप और जग। तो बड़ी कौन है? कोई भी बता सकता है। जग है तो जग में क्या करना है? घेरा लगाना है, तो लगा दिए। अब ये दो किताब है, तो कौन सी किताब बड़ी है? ये बड़ी किताब है तो इसमें घेरा लगा दिए। बड़ी किताब ही ज़्यादा जगह घेरेगी। तो इसको बनाने के लिए बस ये करना है कि आकार में जो बड़ी है उसमें घेरा लगा देंगे, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा जगह घेरेगी। तो ये दोनों में ये बड़ी है तो इसमें घेरा लगा दिए। ये दोनों में ये बड़ी है तो इसमें घेरा लगा दिए। अब फुटबॉल और गेंद में कौन बड़ी है? फुटबॉल। तो फुटबॉल ज़्यादा जगह घेरेगा तो फुटबॉल में घेरा लगा दिए। और ये सेब है और ये पपीता है, तो पपीता ज़्यादा जगह घेरेगा क्योंकि ये आकार में सेब की तुलना में बड़ा है, तो इसमें घेरा लगा दिए। देखिए यहाँ पर आयतन का परिभाषा भी दिया हुआ है, किसी वस्तु द्वारा घेरे गए जगह उसका आयतन कहलाती है। ये तो आपको पहले ही बता चुके हैं। आगे दिया हुआ है, नीचे घन से बनी विभिन्न आकृतियां दी गई है, इनमें घनों की संख्या पता लगाइए। तो हमें अब घनों की संख्या निकालना है। तो देखिए ये आकृति है और ये घनों की संख्या है। एक आपको बना के दिखाया गया है और ये चारों आपको बनाना है। तो देखिए ये कैसे बनाया गया। तो देखिए घनों की संख्या निकालने के लिए ना एक एक करके गिनते नहीं है, ऐसे गिनेंगे तो बहुत मेहनत लगेगा। इसका ट्रिक क्या है ये यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए सबसे पहले लिखते हैं लंबाई में घनों की संख्या, फिर गुना, फिर चौड़ाई में घनों की संख्या, फिर ऊंचाई में घनों की संख्या। एल मतलब होता है लेंथ लंबाई, बी में होता है ब्रेड्थ चौड़ाई, और एच मतलब होता है हाइट ऊंचाई। ऊंचाई को आप गहराई भी कह सकते हैं, जैसे कुआं में क्या है गहराई रहेगा, ऊंचाई तो है नहीं। तो घनों की संख्या बराबर होगा लंबाई में घनों की संख्या गुने चौड़ाई में घनों की संख्या गुने ऊंचाई में घनों की संख्या। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि ऊंचाई एक ही है। जैसे मान लेते हैं कोई बिल्डिंग है इस तरह से, ठीक है, तो एक दो तीन, ठीक है, तीन तल्ला हो जाएगा, ठीक है ना। ग्राउंड फ्लोर का एक गिन रहे हैं तो तीन तल्ला होगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, इसी तरह अगर तल्ला गिनेंगे तो यहाँ पर क्या है, एक है, ठीक है ना, एक। इसलिए यहाँ पर एच को शामिल नहीं किया गया, यानी ऊंचाई में घनों की संख्या एक है ना, तो इसको शामिल नहीं किया गया।
तो सबसे पहले सीखते हैं कि इसमें घनों की संख्या कैसे निकाला गया। तो देखिए, लंबाई में घनों की संख्या देखते हैं, फिर चौड़ाई में देखेंगे घनों की संख्या, फिर ऊंचाई में घनों की संख्या। देखिए, लंबाई में घनों की संख्या है एक, दो, तीन, चार, तो चार लिख दिए गुना। चौड़ाई में घनों की संख्या है एक, दो, तो दो लिख दिए। ऊंचाई में घनों की संख्या है क्या एक, सिर्फ एक ही तो है, ठीक है, तो एक लिख दिए। अब गुना कीजिए कितना होगा, चार दूनी आठ और आठ एकम आठ, तो हो गया आठ, ठीक है। तो अब यहाँ पर नोटिस कीजिए कि यहाँ पर जो एक है इसका कोई महत्व नहीं है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर है ना, इसलिए यहाँ पर एक नहीं लिखा गया, क्योंकि दो में गुना करते हैं तो दो आता है, तीन में गुना करते हैं तीन आता है, चार में गुना करते हैं चार आता है, यानी गुना में एक का कोई वैल्यू नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर एक नहीं लिखा गया, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, लंबाई में घनों की संख्या आ गया चार, चौड़ाई में आ गया घनों की संख्या दो, ऊंचाई तो एक है तो छोड़ देंगे, तो चार दूनी आठ हो गया। तो आंसर हो जाएगा क्या, घनों की संख्या बराबर चार गुने दो बराबर आठ। खैर ये तो बनाया हुआ है, तो चलिए वन सॉल्व करते हैं। I hope आपको ये वीडियो समझ में आ रहा होगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है समझने में तो कमेंट बॉक्स में जोड़ लिखें। फर्स्ट है, लंबाई में घनों की संख्या गिनेंगे, चौड़ाई में घनों की संख्या और ऊंचाई में तो पता ही है एक है, तो एक को छोड़ देंगे। तो देखिए लंबाई में घनों की संख्या है एक दो तीन चार, चार लिख दिए गुना। चौड़ाई में घनों की संख्या है एक दो तीन, तीन, ऊंचाई में तो पता ही है एक है, तो गुना एक भी लिख देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चौथे कितना होगा बारह, तो लिखेंगे घनों की संख्या बराबर चार गुने तीन बराबर बारह, एक को छोड़ देना है, ध्यान रखना है आपको। टू है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ आ गया लंबाई में घनों की संख्या, कितना आठ आ गया लंबाई में घनों की संख्या गुने चौड़ाई में घनों की संख्या है एक दो तीन, तीन, ऊंचाई में तो एक ही है तो एक को छोड़ देते हैं, क्योंकि एक गुना करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आठ कितना होता है चौबीस, तो लिखेंगे आंसर घनों की संख्या बराबर आठ गुने तीन बराबर चौबीस। तीसरा में देखते हैं लंबाई में कितना है, फिर चौड़ाई में, ऊंचाई में तो पता ही एक है। तो देखिए लंबाई में घनों की संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सात है गुना एक दो, दो है चौड़ाई में, ठीक है, तो सात दूनी कितना आ गया चौदह। तो आंसर लिखेंगे घनों की संख्या बराबर सात गुने दो बराबर चौदह। बिल्कुल इस तरह से लिखना है आंसर। अब सॉल्व करते हैं फोर। फोर में तो ढेर सारा घन दिया हुआ है तो आपको सावधानी पूर्वक गिनना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह आ गया लंबाई में घनों की संख्या, चौड़ाई में एक दो तीन चार, चार है तो बारह चौके कितना होता है अड़तालीस, ठीक है। तो टोटल घनों की संख्या आ गया आकृति फोर में अड़तालीस। तो आंसर लिखेंगे घनों की संख्या बराबर बारह गुने चार बराबर अड़तालीस।
देखिए आगे दिया हुआ है, बताइए किसमें घनों की संख्या अधिक है, ठीक है। तो जिस आकृति में घनों की संख्या अधिक रहेगा तो उस आकृति का आयतन भी अधिक रहेगा, ठीक है। तो ये सवाल पूछने का तरीका है, अगर आपसे पूछे कि निम्नलिखित आकृति में बताइए कि किस आकृति का आयतन अधिक है, तो हमें घनों की संख्या गिनना पड़ेगा और जिसमें जिस आकृति में घनों की संख्या अधिक रहेगा तो उसका आयतन भी अधिक रहेगा। यहाँ ध्यान देने वाली बात क्या है ना, सब घन है ना, सब घन एक दूसरे के क्या है, बराबर है, एकदम सेम टू सेम है। तो पूछ रहा था क्या किसमें घनों की संख्या अधिक है, तो घनों की संख्या अधिक किसमें, ग में है। अब बोलिएगा कैसे, तो चलिए गिन के बताते हैं। तो घनों की संख्या गिनने का तरीका सेम ही है, पहले लंबाई में घनों की संख्या गिनेंगे, फिर चौड़ाई में घनों की संख्या, फिर ऊंचाई में घनों की संख्या, और तीनों को गुना कर देंगे तो निकल जाएगा टोटल घनों की संख्या आकृति में। तो देखिए लंबाई में घनों की संख्या है एक दो तीन चार पाँच, चौड़ाई में घनों की संख्या है एक और दो, और यहाँ पर ऊंचाई कितना है एक दो, ठीक है। अब गुना कीजिए पाँच दो दस, दस दूनी बीस, तो ये आकृति में आ गया घनों की संख्या बीस। अब ख देखते हैं, लंबाई में घनों की संख्या गिनते हैं एक दो तीन चार, फिर चौड़ाई में गिनते हैं दो हो गया, और ऊंचाई में एक दो दो, कितना आ गया चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह। तो ख आकृति में आ गया घनों की संख्या सोलह, क में आया बीस, ख में आया सोलह। ग में देखते हैं, लंबाई में घनों की संख्या है एक दो तीन चार, चार, चौड़ाई में घनों की संख्या है एक दो दो, और ऊंचाई में घनों की संख्या है एक दो तीन, ठीक है तीन, तो कितना आ गया चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस। तो ग आकृति में घनों की संख्या आ गया चौबीस। तो आप सोचिए जरा कि बीस ज्यादा है, सोलह ज्यादा है या चौबीस ज्यादा है, चौबीस ज्यादा है, ठीक है। तो ग आकृति में घनों की संख्या अधिक है, जिसके कारण क्या है, इस आकृति का आयतन भी अधिक है। आगे लिखा हुआ, आइए इन तीनों की तुलना के लिए हम निम्न तालिका बनाते हैं। तो ये तालिका बनाया हुआ, यहाँ पर देख सकते हैं कि क का लिखा हुआ, ठीक है, और ख का खाली है और ग का खाली है, यानी हमें भरना है। देखिए लंबाई में घनों की संख्या, चौड़ाई में घनों की संख्या, ऊंचाई में घनों की संख्या, फिर टोटल घन निकालना है आकृति में, तो तीनों को क्या किया, गुना कर दिए, ठीक है। तो आयतन कितना निकल गया, बीस घन, ठीक है। तो आयतन बीस नहीं होगा, बीस घन होगा, यानी घनों की संख्या में हम लोग आयतन निकालना है, तो यहाँ पर घन नहीं छोड़ना। यहाँ पर घन आया है तो घन का परिभाषा हम पहले ही बता चुके हैं पहले वाली वीडियो में, अगर आप नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लें घन और घनाभ की वीडियो।
तो ख और ग हम सब सॉल्व करते हैं। तो ये ख देखिए, लंबाई में घनों की संख्या, चौड़ाई में और ऊंचाई में घनों की संख्या। देखिए लंबाई में है एक दो तीन चार, लंबाई में है चार, चौड़ाई में है दो और ऊंचाई में है कितना, दो। ठीक है, तो देखिए चार दो दो लिखेंगे, तो इसमें लिखेंगे चार दो दो और फिर क्या करेंगे, सबको गुना कर देंगे, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, और यहाँ पर लिखेंगे सोलह घन आयतन। ठीक है, अब ग देखते हैं। ग में लंबाई में घनों की संख्या, चौड़ाई में घनों की संख्या और ऊंचाई में घनों की संख्या हमें निकालना है। तो देखिए लंबाई में है एक दो तीन चार, चार है, चौड़ाई में है एक दो दो और ऊंचाई में है एक दो तीन, ठीक है तीन, तो चार दो तीन। तो इसमें लिखेंगे चार, इसमें लिखेंगे दो, इसमें लिखेंगे तीन और सबको क्या करेंगे, गुना कर देंगे। चार दूनी आठ, आठ तिया कितना होगा चौबीस, और यहाँ पर लिखेंगे चौबीस घन, ठीक है चौबीस घन। तो हो गया कंप्लीट। तो ये लिख दिए पूरा कंप्लीट हो गया। अब आगे क्या बोला जा रहा है, तालिका द्वारा, ये जो तालिका बनाया है उसके द्वारा हमें बताना है सबसे अधिक आयतन डैश का होगा। तो सबसे अधिक आयतन कितना है, चौबीस घन, किसका, ग का, तो यहाँ लिखेंगे ग। अब हम लोग सॉल्व करने वाले अभ्यास वन। फर्स्ट में लिखा हुआ है, नीचे दिखाई गई आकृतियों के प्रत्येक जोड़े की तुलना कर ज्यादा आयतन वाले आकृति पर सही का निशान लगाइए। तो यहाँ पर जोड़ा दिया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि दो दो का जोड़ा दिया हुआ है, और इसमें जिस आकृति में ना आयतन ज्यादा है यानी घनों की संख्या ज्यादा है उसमें हमें टिक मारना है। तो चलिए घनों की संख्या निकालते हैं। एक दो तीन, लंबाई में है तीन, चौड़ाई में है दो और ऊंचाई में कितना है एक दो, ऊंचाई में है दो। तो कुल घनों की संख्या आ गया तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, ठीक है, तो बारह घन आ गया आयतन। आयतन कितना आ गया, बारह घन। अब नीचे वाला आकृति में देखते हैं, तो पहले लंबाई देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो लंबाई में घनों की संख्या है छः, एक दो, चौड़ाई में घनों की संख्या दो, ऊंचाई में है दो, तो टोटल घनों की संख्या कितना आ गया, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, ठीक है चौबीस, तो आयतन हो गया चौबीस घन। तो आप जरा सोचिए कि बारह ज्यादा है कि चौबीस, चौबीस ज्यादा है, तो क्या करेंगे, चौबीस वाले आकृति में टिक मार देंगे। अब दूसरा जोड़ा देखते हैं, तो सबसे पहले लंबाई में देखेंगे, फिर चौड़ाई में, फिर ऊंचाई में गुना कर देंगे तो कुल घनों की संख्या निकल जाएगा। देखिए लंबाई में है एक दो तीन, तीन आ गया, चौड़ाई में है एक दो, ठीक है, ऊंचाई में है एक दो तीन, ठीक है, तो तीन दूनी छः, छः तिया अठारह, अठारह, ठीक है, तो अठारह घन है इसमें।
अब देखते हैं नीचे वाले में कितना है, एक दो तीन चार, लंबाई में है चार, एक दो, चौड़ाई में है दो, ऊंचाई में है दो, तो कितना आ गया? चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तो सोलह आ गया। तो आप जरा सोचिए कि अठारह ज़्यादा है कि सोलह ज़्यादा है? अठारह ज़्यादा है, तो इस आकृति में टिक मार दिया। तीसरा जोड़ा देखते हैं, लंबाई में देखते हैं घनों की संख्या कितना है, एक दो, चौड़ाई में है एक दो तीन, ठीक है, ऊंचाई में कितना है? एक दो तीन चार, ऊंचाई में है चार, तो कितना हो गया? द्वितीय छः, छः चौक चौबीस। तो इस आकृति में घनों की संख्या आ गया चौबीस। अब नीचे देखते हैं कितना है, एक दो तीन, तीन है लंबाई में, एक दो, दो है चौड़ाई में, और ऊंचाई में कितना है? एक दो तीन, ऊंचाई में है तीन। कुल घनों की संख्या कितना आ गया? तीन दूनी छः, छः अठारह, ठीक है, अठारह। तो चौबीस ज़्यादा है कि अठारह ज़्यादा है? चौबीस ज़्यादा है, तो चौबीस वाली आकृति में टिक मार दिया। अब चौथा जोड़ा देखते हैं, फोर। तो देखिए लंबाई में है घनों की संख्या एक और दो, चौड़ाई में है एक दो तीन, और ऊंचाई में है एक दो तीन चार, ऊंचाई में है चार। तो देखिए द्वितीय छः, छः चौक चौबीस, चौबीस। तो इस आकृति में घनों की संख्या आ गया चौबीस। अब नीचे वाला देखते हैं आकृति। तो देखिए लंबाई में है घनों की संख्या एक दो तीन, तीन, चौड़ाई में है एक और दो, ठीक है, ऊंचाई में है एक दो तीन चार, ठीक है, तो कितना आ गया? तीन दूनी छः, छः चौक चौबीस, चौबीस आ गया। तो आप जरा सोचिए कि चौबीस चौबीस ज़्यादा कौन है? कोई ज़्यादा नहीं है, दोनों तो बराबर है। तो दोनों में, दोनों आकृति में घनों की संख्या चौबीस है, तो आयतन भी बराबर हुआ। तो किसी में टिक नहीं मार सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा आयतन में टिक मारना है, ज़्यादा आयतन वाले आकृति में टिक मारना है, लेकिन यहाँ पर तो दोनों आकृति का आयतन सेम ही है, क्योंकि घनों की संख्या बराबर है, तो किसी में टिक नहीं मारेंगे, इसी तरह छोड़ देंगे। टू में पूछ रहा है किस ठोस का आयतन सबसे कम है। तो चार ठोस दिए हुए हैं, वन टू थ्री फोर, तो किसमें आयतन सबसे कम है? तो आयतन सबसे कम उसी आकृति में होगा जिसमें घनों की संख्या सबसे कम है। तो हमें घनों की संख्या निकालना पड़ेगा, तभी हमें पता चलेगा कि किस ठोस का आयतन सबसे कम है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले लंबाई में देखेंगे घनों की संख्या, फिर चौड़ाई, फिर ऊंचाई। पहले लंबाई, फिर चौड़ाई, फिर ऊंचाई। वन में है लंबाई में घनों की संख्या एक दो तीन चार, चौड़ाई में है घनों की संख्या तीन, ऊंचाई में है एक दो तीन चार, ठीक है। तो कितना हो गया? चार बारह, बारह चौके अड़तालीस। तो वन आकृति में आ गया घनों की संख्या अड़तालीस। टू देखते हैं, लंबाई में घनों की संख्या है दो, चौड़ाई में है एक दो तीन, ऊंचाई में है एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो कितना आ गया, द्वितीय छः छः पाँच तीस, तो टू में आ गया घनों की संख्या तीस। तो थ्री देखते हैं, तो थ्री आकृति में देखते हैं घनों की संख्या, लंबाई में एक दो तीन चार पाँच छः है, चौड़ाई में है एक दो तीन, ठीक है, ऊंचाई में है एक दो। तो देखिए छोटी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, तो थ्री में आ गया घनों की संख्या छत्तीस। अब फोर देखते हैं, लंबाई में घनों की संख्या, फिर चौड़ाई, फिर ऊंचाई, फिर तीनों को गुना कर देंगे तो कुल घनों की संख्या निकल जाएगा। देखिए लंबाई में है एक दो तीन चार, ठीक है, चौड़ाई में एक दो तीन चार। अब आगे देखते हैं ऊंचाई में एक दो तीन चार, तो कितना आ गया, चौंसठ आ गया, चार चौके सोलह, सोलह चौक चौंसठ। तो देखिए वन में है अड़तालीस, टू में है तीस, थ्री में है छत्तीस, फोर में है चौंसठ। तो सबसे कम आयतन वाला आकृति पूछ रहा था, तो सबसे कम घनों की संख्या किस आकृति में है, टू में, तो आंसर आ गया टू। तो लिखेंगे आकृति टू का आयतन सबसे कम है। थ्री देखते हैं, निम्नलिखित में से आयतन के माप की इकाई कौन सी है, सही का निशान लगाएं। तो देखिए इकाई, इकाई कहते हैं ना कि अगर किसी राशि को जिस चीज में मापते हैं उसे उसका इकाई कहते हैं। जैसे लंबाई को मापते हैं मिलीमीटर, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, ये सब में मापते हैं। तो ये सब चारों क्या हो गया, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, ये लंबाई मापने का इकाई हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर जा रहा है कि आयतन को जिस इकाई में मापेंगे तो वो कौन सा है, ठीक है, सेंटीमीटर है, वर्ग सेंटीमीटर है या घन सेंटीमीटर है। देखिए जैसे कि आपको पता है आयतन बराबर, आयतन यानी वॉल्यूम, तो आयतन बराबर क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। तो ये जो घन दिया गया है, ठीक है, तो इसका आयतन कितना होगा, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। तो देखिए यहाँ पर खाली इकाई हमें पता करना है, ठीक है, सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, तीनों सेंटीमीटर को गुना करेंगे तो क्या आएगा, सेंटीमीटर का क्या है, क्यूब आएगा। तीन को सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का क्यूब आएगा गुना करने पर। यही सेंटीमीटर क्यूब को क्या लिखते हैं, घन सेंटीमीटर लिखते हैं। घन, घन यानी ये, ये जो तीन है ना उसी को घन बोल रहे हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, घन सेंटीमीटर। आयतन के माप की इकाई होता है घन सेंटीमीटर। वर्ग सेंटीमीटर तो किसका होता है, क्षेत्रफल का होता है। जब लंबाई और चौड़ाई को गुना करते हैं तो क्षेत्रफल आता है, तो वर्ग सेंटीमीटर होता है किसका, क्षेत्रफल का इकाई। और बच गया सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर तो लंबाई का इकाई है, तो ये लंबाई का इकाई हो गया, ये क्षेत्रफल का और ये आयतन का। तो आयतन का पूछ रहा है तो घन सेंटीमीटर में टिक मार दिए। देखिए फोर में दिया हुआ, नीचे दी गई आकृतियों का आयतन ज्ञात कीजिए। तो ये दोनों आकृति का आयतन निकालना है। तो आयतन बराबर आपको पता ही है, आयतन बराबर होता है लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई।
तो ये हो गया लंबाई, ये हो गया चौड़ाई और ये हो गया ऊंचाई। तो गुना कर लेंगे तो आ जाएगा आंसर। तो पाँच या पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो तीस आ गया। और ये तीनों सेंटीमीटर को गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, घन सेंटीमीटर आएगा। समझे, घन सेंटीमीटर। घन सेंटीमीटर को क्या करते हैं, ये सेंटीमीटर है ना, इसका क्यूब भी लिखते हैं। देखिए ये हो गया लंबाई, ये हो गया चौड़ाई और ये हो गया ऊंचाई। तो गुना करते हैं, चार गुने चार सोलह, सोलह गुने चार चौंसठ, तो चौंसठ आ गया। और तीनों सेंटीमीटर को भी गुना करना है। तो अभी आपको पता है कि आयतन का मापने का जो इकाई है ना, वो क्या है, घन सेंटीमीटर है। ठीक है, यहाँ पर जो सेंटीमीटर है, तीन को सेंटीमीटर है, तो तीनों गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, घन सेंटीमीटर हो गया आंसर। लेकिन इस तरह से नहीं लिखेंगे, इसको बना के लिखेंगे तभी जाके पूरा मार्क्स मिल पाएगा। तो लिखेंगे सबसे पहले परिभाषा, लिखेंगे आयतन बराबर लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। अब इसका मात्रक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एल गुने बी गुने एच। ठीक है, एल से होता है लेंथ, लेंथ यानी लंबाई, बी यानी ब्रेड्थ चौड़ाई, एच यानी हाइट ऊंचाई। तो आप सूचक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एल गुने बी गुने एच। तो लिख दिया आयतन बराबर लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। तो लंबाई पाँच सेंटीमीटर, चौड़ाई तीन सेंटीमीटर, ऊंचाई दो सेंटीमीटर। पचतिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस। अब तीन गो सेंटीमीटर है, तीनों को गुना करेंगे तो क्या आएगा, सेंटीमीटर का क्यूब आएगा। ठीक है, इसी सेंटीमीटर के क्यूब को क्या लिखते हैं, घन सेंटीमीटर लिखते हैं। तो ये मत छोड़िएगा, अगर यहाँ पर मीटर दिया हुआ रहता तो घन मीटर हो जाता। अब टू को सॉल्व करते हैं, टू भी सेम ही है, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, और तीनों चार चार दिया हुआ था, तो चार गुने चार सोलह, सोलह चक चौंसठ। ठीक है, तीनों सेंटीमीटर है तो क्या लिख दिया, घन सेंटीमीटर। पांचवा में बोला जा रहा है एक बॉक्स की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई दस सेंटीमीटर तथा ऊंचाई बारह सेंटीमीटर है, उसका आयतन ज्ञात कीजिए। आयतन का फॉर्मूला तो वही है, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। तो इसका मतलब ये नहीं कि खाली डायरेक्ट खाली गुना कर दिए तो बस हो गया आयतन। इसको बना के लिखेंगे ना तब जाके फुल में फुल मार्क्स मिलेगा। तो सबसे पहले जो दिया हुआ है ना वो लिख लेते हैं। लिखेंगे दिया गया है तो बॉक्स की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई दस सेंटीमीटर, ऊंचाई बारह सेंटीमीटर। ठीक है, लिख दिए। उसके बाद लिखेंगे इसीलिए बॉक्स का आयतन बराबर लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। ये जो तीन डॉट देख रहे हैं ना, एक डॉट ऐसे ऐसे और ऐसे, इसको बोलते हैं इसलिए। अगर इस तरह रहेगा, ठीक है, तो इसको बोलते हैं चूंकि।
अब पंद्रह, दस और बारह को गुना कर लेते हैं तो पंद्रह और बारह गुना करना है। तो देखिए पंद्रह, बारह गुना करते हैं तो कितना आ जाएगा? ये आ गया क्या? पंद्रह दूनी तीस आ गया और ये पंद्रह आ गया, यानी कि एक सौ अस्सी आ गया, ठीक है? तो पंद्रह और बारह को गुना किए तो आया एक सौ अस्सी और ये जो दस है ये लगा दिए और तीन को सेंटीमीटर को गुना करेंगे तो क्या आएगा? घन सेंटीमीटर। तो आंसर आ गया अठारह सौ घन सेंटीमीटर। सिक्स देखिए, माचिस का एक डिब्बा जिसकी लंबाई तीन सेंटीमीटर, चौड़ाई दो सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सेंटीमीटर है तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो ये तो आसान है, तीन दूनी छः छः एकम छः, ठीक है? तो छः क्या आ गया? सेंटीमीटर में है ना, तीनों को सेंटीमीटर गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा? घन सेंटीमीटर। तो आयतन आ गया छः घन सेंटीमीटर। अब इसी को खाली बना के लिखना है। तो लिखेंगे, दिया गया है माचिस का डिब्बा की लंबाई तीन सेंटीमीटर, चौड़ाई इतना, ऊंचाई इतना। फिर लिखेंगे इसलिए इसलिए डिब्बा का आयतन बराबर लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। अब तीनों को लिख के गुना कर दें। खाली यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि तीन को सेंटीमीटर है तो तीनों को गुना करेंगे तो क्या आएगा? घन सेंटीमीटर, ठीक है। सेवन है, प्लास्टिक के बॉक्स की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई चार सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सेंटीमीटर है। उसमें छह घन सेंटीमीटर के कितने रबड़ रखे जा सकते हैं? तो देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि मान लेते हैं कि ये प्लास्टिक का बॉक्स है, ठीक है, इसमें किसको रखना है? रबड़ को रखना है। तो रबड़ ऐसे ऐसे ढेर सारा क्या, ढेर सारा रबड़ रखना है, ठीक है। मान लेते हैं कि रबड़ रख दिए। अब पूछ रहा है कि कितने रबड़ रखे जा सकते हैं, तो यहाँ क्या पता चल रहा है कि कुल रबड़ की संख्या है ना, अगर उसका आयतन निकालेंगे तो ये बॉक्स के बराबर आयतन आएगा। तो देखिए संख्या निकालने का तरीका क्या है, ऊपर लिखेंगे, ऊपर यानी अंश में, अंश में लिखेंगे प्लास्टिक के बॉक्स का आयतन बटा नीचे लिखेंगे एक रबड़ का आयतन। तो देखिए यहाँ पर क्या है, एक रबड़ का आयतन दिया हुआ है घन सेंटीमीटर। कैसे पहचाने के आयतन दिया हुआ, तो देखिए यहाँ पर घन सेंटीमीटर लिखा हुआ है। घन सेंटीमीटर तो आयतन का ही इकाई है, आयतन के ही मापते हैं घन सेंटीमीटर में। तो पता चल गया कि ये है आयतन। तो प्लास्टिक के बॉक्स का भी आयतन निकालना पड़ेगा। तो रबड़ की संख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, अंश में लिखेंगे प्लास्टिक के बॉक्स का आयतन बट्टा नीचे लिखेंगे एक रबड़ का आयतन। तो दोनों को काट देंगे तो रबड़ की संख्या निकल जाएगा प्लास्टिक के बॉक्स में जिसको रखा जा सकता है। तो हमारा पहला पर्पस क्या है, प्लास्टिक के बॉक्स का आयतन निकालना, ठीक है। तो लिखेंगे दिया गया है बॉक्स की लंबाई, प्लास्टिक के बॉक्स की लंबाई इतना, चौड़ाई इतना और ऊंचाई इतना। फिर लिखेंगे इसलिए बॉक्स का आयतन बराबर लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई।
अब गुना करते हैं, पंद्रह चौके साठ और साठ एकम साठ, तो साठ लिख दिए और तीनों सेंटीमीटर को गुना करेंगे तो क्या आएगा, घन सेंटीमीटर आएगा। आप सेंटीमीटर का क्यूब भी लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि रबड़ का जो आयतन है ना वो घन सेंटीमीटर लिखा हुआ है। एक घन सेंटीमीटर लिखेगा, एक सेंटीमीटर क्यूब लिखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। अब हमें रबड़ की संख्या निकालना है तो लिखेंगे रबड़ की संख्या बराबर बॉक्स का आयतन बट्टा रबड़ का आयतन, ठीक है। और कितने रबड़ का आयतन, एक रबड़ का आयतन, समझे, एक रबड़ का आयतन। तो बॉक्स का आयतन साठ घन सेंटीमीटर, रबड़ का आयतन छः घन सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर घन सेंटीमीटर काट दिए, छः कम छः और छः कम छः और एक जीरो, ठीक है। और हर में तो एक छिपा हुआ रहता है, ठीक है। तो आंसर आ गया दस। तो पूछ रहा था कि बॉक्स में छः घन सेंटीमीटर के कितने रबड़ रखे जा सकते हैं, तो लिखेंगे अतः बॉक्स में छः घन सेंटीमीटर के दस रबड़ रखे जा सकते हैं। तो कुछ करना है नहीं, खाली उसमें अगर लिख देंगे ना कि उसमें छः घन सेंटीमीटर के दस रबड़ रखे जा सकते हैं तो पता नहीं चलेगा कि उसमें मतलब क्या। उसमें को हटाकर लिखेंगे प्लास्टिक के बॉक्स में, या फिर सिर्फ बॉक्स में भी लिख सकते हैं। तो क्या करेंगे, लिखेंगे प्लास्टिक के बॉक्स में छः घन सेंटीमीटर के कितने के जगह दस लिखेंगे, रबड़ रखे जा सकते हैं, क्वेश्चन मार्क की जगह फुल स्टॉप, ठीक है। और इसके आगे क्या करेंगे, अतः लगा देंगे, तो वही हो गया, अतः बॉक्स में छः घन सेंटीमीटर के दस रबड़ रखे जा सकते हैं। देखिए एट में बोल रहा है इन्हें भी कीजिए, ठीक है, इतना सॉल्व कर लिए तो आगे भी सॉल्व कीजिए। दिए गए शब्दों से चुनकर रिक्त स्थान भरिए। ये खाली स्थान यहाँ दिया हुआ और ऑप्शन दो को दिया हुआ है, दोनों में से कोई एक होगा। पहला है बंद आकृति के घेरे की लंबाई को डैश कहते हैं, तो क्या कहते हैं, परिमाप कहते हैं कि क्षेत्रफल कहते हैं। तो देखिए एक ऐसा मान लेते हैं कि एक बंद आकृति है, ठीक है, तो क्या बोला, घेरे की लंबाई, यानी ये लंबाई, ये लंबाई, ये लंबाई और ये लंबाई, ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं, सबको जोड़ते हैं तो क्या निकलता है, परिमाप। तो बंद आकृति के घेरे की लंबाई को क्या कहेंगे, परिमाप। टू है परिमाप की इकाई डैश की इकाई होती है, तो परिमाप की इकाई लंबाई की इकाई होती है या क्षेत्रफल की इकाई होती है। तो देखिए क्षेत्रफल बराबर तो होता है लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक है। और अभी हम डिस्कस कर चुके हैं इसी वीडियो में पहले कि लंबाई का मात्रक क्या सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, मीटर, किलोमीटर, ये कुछ भी ये होगा। उसके बाद क्षेत्रफल का क्या होगा, ठीक है, वर्ग सेंटीमीटर होता है, वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। सेंटीमीटर की जगह अगर हम मीटर रखेंगे तो वर्ग मीटर, और मीटर की जगह किलोमीटर रखेंगे तो वर्ग किलोमीटर। कहने का मतलब क्या है, वर्ग रहेगा। वर्ग कहाँ से आया, क्योंकि लंबाई गुने चौड़ाई की है, समझे, तो लंबाई गुने चौड़ाई। तो मान लेते हैं लंबाई है मीटर में, तो मीटर गुने मीटर, तो क्या हो गया, वर्ग मीटर।
अगर सेंटीमीटर रखेंगे तो सेंटीमीटर गुने सेंटीमीटर तो हो गया वर्ग सेंटीमीटर। तो देखिए ये क्षेत्रफल तो होगा नहीं, परिमाप की इकाई क्या होगा, लंबाई की इकाई होगा। कैसे? तो देखिए मान लेते हैं कि एक बंद आकृति ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ सेंटीमीटर में लंबाई मान लेते हैं दिया हुआ सेंटीमीटर में, मान लेते हैं एक सेंटीमीटर दिया हुआ, ठीक है। तो परिमाप क्या होता है, चारों भुजा को जोड़ देते हैं उतने निकलता है। चारों भुजा करने मतलब जितना भुजा रहता है ना सबको जोड़ देते हैं। तो यहाँ तो चार भुजा है तो चारों को जोड़ेंगे तो कितना आ गया, एक एक सेंटीमीटर चार गो है तो चार सेंटीमीटर आ गया परिमाप। तो परिमाप देखिए सेंटीमीटर क्या है, लंबाई का मात्रक है, है ना, लंबाई का इकाई है, लंबाई को मापते हैं सेंटीमीटर में। तो परिमाप भी आया चार सेंटीमीटर, यानी परिमाप को भी हम मापते हैं सेंटीमीटर में। तो लंबाई और परिमाप का इकाई क्या आ गया, सेम आ गया। तो लंबाई यहाँ पर क्या कर देंगे, भर देंगे। थ्री है, किसी आकृति के सभी किनारों का योगफल डैश होता है, तो क्या होता है, क्षेत्रफल या परिमाप, दोनों में से बताना है। तो देखिए मान लेते हैं एक आकृति ले लेते हैं, ठीक है, अब इसके किनारों का योगफल निकालना है, योगफल यानी जोड़, इसको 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 जोड़ना है, ठीक है। तो सभी को जोड़ देते हैं तो क्या निकलता है, परिमाप निकलता है। तो परिमाप को यहाँ लिख देंगे। देखिए फोर है, घेरे के अंदर का क्षेत्र डैश होता है, तो क्या होता है, परिमाप या क्षेत्रफल। तो देखिए क्षेत्रफल होता है। कैसे, देखिए क्षेत्र पूछ रहा है, ठीक है ना, क्षेत्र। तो मान लीजिए कि एक आयत ले लेते हैं, तो परिमाप तो होगा नहीं, परिमाप तो होता है जो बाहर का जो घेरा है ना, सबको जोड़ते हैं ना तब परिमाप निकलता है। जैसे मान लेते हैं त्रिभुज है, तो बाहर का जो भुजा है ना, ये बाहर का जो घेरा है, इसको जोड़ेंगे तीनों को तो परिमाप निकलेगा। तो अंदर का क्षेत्र पूछ रहा है, ये जो अंदर का क्षेत्र है ना ये पूछ रहा है, तो क्या होगा, क्षेत्रफल होगा। फाइव है, किसी आयताकार आकृति की लंबाई दुगनी तथा चौड़ाई आधी करने पर उसका क्षेत्रफल डैश होता है। स्थिर, स्थिर होगा, स्थिर यानी क्या, नहीं बदला, परिवर्तित यानी बदल जाएगा, तो क्या होगा। तो देखिए मान लेते हैं कि आयताकार आकृति का लंबाई है एल, चौड़ाई है बी, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। ये आ गया क्षेत्रफल, लंबाई और चौड़ाई के बीच में गुना छिपा हुआ, ये शुरुआती क्षेत्रफल आ गया। अब देखते हैं, अब लंबाई दुगनी कर दिए, ठीक है, कर दिए, चौड़ाई कितना कर दिया, आधा कर दिए, आधा, तो चौड़ाई आधा कर दिए, तो क्षेत्रफल निकल गया, लंबाई और ये गुने चौड़ाई। तो देखिए दो दो क्या कट गया, तो क्या बचा, एल और बी बचा। तो देखिए शुरू में भी एल बी था, था ना, क्षेत्रफल शुरू में एल बी था, अब भी कितना है, एल बी है, ठीक है ना, ये शुरू वाला है और ये अंत वाला है, दोनों एल बी एल बी है, तो बदला कहाँ, सेम ही है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्थिर हो जाएगा, स्थिर। तो क्षेत्रफल में कोई बदलाव नहीं हुआ, यानी स्थिर है, तो यहाँ पर लिख देंगे स्थिर।
सिक्स देखिए, क्षेत्रफल की इकाई डैश इकाई है, ठीक है। तो क्षेत्रफल की इकाई क्या होता है? वर्ग इकाई होता है। वर्ग घन तो होता है आयतन में, क्षेत्रफल की इकाई वर्ग इकाई होती है, ठीक है। मान लेते हैं कि एक वर्ग ले लिए, ठीक है, मान लेते हैं इसका भुजा है दस सेंटीमीटर, इसका भुजा है दस सेंटीमीटर, ठीक ना। वर्ग में तो सब बराबर रहता है, तो सब दस दस हो जाएगा। क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई, तो दस दस को गुना करेंगे लंबाई चौड़ाई को, तो कितना हो गया? सौ आ गया। दो सेंटीमीटर है तो क्या आ गया? वर्ग सेंटीमीटर आएगा, वर्ग सेंटीमीटर, समझे। तो क्षेत्रफल की इकाई क्या होता है? वर्ग इकाई होता है। इकाई कहने का मतलब यहाँ पर क्या है? यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, millimetre, centimetre, kilometre, metre, decimetre, decametre, इस तरह से बहुत सारा होता है। तो याद रखिएगा कि क्षेत्रफल की इकाई वर्ग इकाई होती है और आयतन का है ना इकाई घन इकाई होता है। सेवन आयताकार क्षेत्रफल लंबाई तथा चौड़ाई का डैश होता है। तो देखिए आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुने चौड़ाई होता है। तो क्या है? लंबाई और चौड़ाई का क्या है? गुणनफल है, तो गुणनफल हो जाएगा, यहाँ लिख देंगे। एट है, वर्ग के परिमाप में चार से डैश करने पर वर्ग की भुजा प्राप्त होती है। देखिए वर्ग का परिमाप क्या होता है? चार गुने भुजा होता है, चार गुने भुजा। ये याद करने की जरूरत नहीं है। मान लेते हैं कि वर्ग है, ठीक है, तो परिमाप वही ना होता है कि बाहर का जो घेरा है सबको जोड़ देंगे, तो एक दो तीन चार, तो चार गुने भुजा हो गया, तो याद करने की जरूरत नहीं है। अब देखिए, अब हमको खाली क्या चाहिए? भुजा चाहिए, तो चार से भागा देंगे तब ना ये कटेगा और सिर्फ हमें भुजा मिलेगा। तो क्या हो गया? चार से करेंगे भागा, ठीक है, मान लेते हैं चार से गुना करेंगे तो क्या होगा? देखिए चार गुने भुजा होता है परिमाप, ठीक है। अब हमको वर्ग की भुजा निकालना है, ठीक है, तो चार गुना करेंगे तो ऐसे तो सोलह भुजा आ जाएगा, ठीक है, सोलह भुजा, हमको खाली भुजा चाहिए, सोलह नहीं चाहिए। तो क्या करेंगे? चार भुज गुने भुजा, यानी कि परिमाप में हम चार से भागा देंगे तब ना चार चार कटेगा, तब सिर्फ हमें भुजा बचेगा, ठीक है। तो यही है, वर्ग के परिमाप में चार से भाग करने पर वर्ग की भुजा प्राप्त होती है। नाइन है, कोई वस्तु जितना स्थान घेरती है वह उसका डैश है। तो कोई वस्तु जितना जगह घेरता है ना उसको उस वस्तु का आयतन कहते हैं, ठीक है। तो आयतन को लिख देंगे यहाँ पर। टेन है, किसी बर्तन के धारण करने की क्षमता डैश है, आयतन है कि धारिता है, ठीक है। तो देखिए ये वाला है ना, इसको यहाँ करेंगे ऐसे, ठीक है, धारिता कहने का मतलब है ना कि कोई वस्तु में कितना सामान अट सकता है, ठीक है ना, उसी को बोलते हैं क्या, धारिता। तो ये पूछ रहा है किसी बर्तन के धारण करने की क्षमता, यानी उस बर्तन में कितना अट सकता है कोई भी सामान, तो उसको क्या कहते हैं, धारिता कहते हैं। आयतन तो कहते हैं कोई वस्तु जितना जगह घेरती है उसे उस वस्तु का आयतन कहते हैं, लेकिन धारिता क्या कहेंगे, उस वस्तु में कितना सामान अट सकता है, उसकी क्षमता को धारिता कहते हैं। धारिता को यहाँ पर लिख देंगे। आगे है सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। फर्स्ट है तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज का परिमाप है। देखिए त्रिभुज बना लेते हैं, ठीक है, तीन चार पाँच। अब हमें परिमाप निकालना है, तो परिमाप क्या होता है, ये जो है ना ये भुजा सबको क्या करेंगे, प्लस करेंगे, तो पाँच तीन आठ, आठ चार बारह, तो बारह किसमें है, बारह बी में है, तो बी हो गया आंसर। टू देखिए, आयताकार क्षेत्र का परिमाप की गणना के लिए लंबाई तथा चौड़ाई को जोड़ते हैं, दो बार, तीन बार, शून्य बार, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए एक आयत बना लेते हैं, ठीक है, आयताकार क्षेत्र हो गया। अब इसका परिमाप निकालना है, तो देखिए ये लंबाई होता है, ये चौड़ाई होता है, ठीक है। तो क्या बोला जा रहा है, लंबाई तथा चौड़ाई को जोड़ते हैं, ठीक है। तो कितना बार जोड़ते हैं, देखिए ये हो गया लंबाई कितना हो गया, दो बार, ठीक है। आप ये क्या हो गया, ये हो गया चौड़ाई दो बार, ठीक है। तो लंबाई और दो चौड़ाई को कितना बार जोड़े हैं, दो दो बार जोड़े हैं, ठीक है ना, दो दो बार। तो यहाँ पर क्या हो गया, दो बार, ठीक है। परिमाप वही ना कहते हैं जो ये जो बाहर का जो भुजा है सब, इसको क्या करते हैं, प्लस करते हैं। तो प्लस किए तो क्या आ गया, two L plus two B. तो वही पूछ रहा है कि परिमाप के लिए क्या करते हैं, लंबाई तथा चौड़ाई को दो बार जोड़ते हैं, क्योंकि लंबाई और चौड़ाई क्या दो बार है, आमने सामने का जो होता है ना लंबाई, ठीक है, ये बराबर होता है, और आमने सामने का चौड़ाई क्या होता है, बराबर होता है आयत में। और ये कोण क्या होता है, ये कोण होता है नब्बे डिग्री, समझे। तो एक आयताकार क्षेत्रफल में लंबाई होता है दो और चौड़ाई होता है दो। परिमाप निकालते हैं ये चारों को, तो होता है two L plus two B. तो लंबाई तथा चौड़ाई को क्या करते हैं, दो बार जोड़ते हैं, तो आंसर हो गया ए। थ्री है, वर्ग की भुजा दुगनी करने पर क्षेत्रफल हो जाता है, ठीक है। तो क्या हो जाता है, चार को ऑप्शन दिया हुआ होगा। तो देखिए वर्ग की भुजा दुगनी करने पर क्षेत्रफल हो जाता है। मान लेते हैं कि पहले भुजा था ए, ठीक है, तो वर्ग का क्षेत्रफल कितना निकल जाएगा, ए स्क्वायर। अब मान लेते हैं कि वर्ग की भुजा दुगना हो गया, ठीक है, दुगना, तो दो दुगना कर दिए, तब हमारा क्षेत्रफल कितना निकलेगा, हमारा क्षेत्रफल कितना निकलेगा, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, भुजा स्क्वायर होता है वर्ग का।
तो भुजा का स्क्वायर, ठीक है, दो का स्क्वायर कितना, चार, और एक का स्क्वायर ए, ठीक है। तो देखिए पहले क्षेत्रफल था ए स्क्वायर, अब क्षेत्रफल हो गया चार ए स्क्वायर। तो यहाँ आपको दिखाई पड़ रहा होगा कि ये पहले क्षेत्रफल था और चार क्या हो गया, गुना हो गया। तो वर्ग की भुजा दुगनी करने पर क्षेत्रफल चार गुना हो जाता है। ये जो चार लिखा गया है ना, चार, तो चार गुना हो गया। देखिए चार गुना किसमें दिया हुआ, बी में दिया हुआ, चार गुना यानी चौगुनी। देखिए पहले भुजा था वर्ग का कितना, ए, तो क्षेत्रफल कितना निकलेगा, भुजा स्क्वायर, ठीक है। अब भुजा क्या करते हैं, दुगना कर देते हैं, तो क्षेत्रफल कितना होगा, भुजा स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कितना निकलता है, चार ए स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार और एक का स्क्वायर कितना, ए स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए पहले क्षेत्रफल था इतना, ठीक है, अब क्षेत्रफल हो गया इतना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि ये क्षेत्रफल है, नया क्षेत्रफल चार गुना हो गया पहले वाले क्षेत्रफल की तुलना में। पहले वाले क्षेत्रफल था इतना, चार गुना करेंगे तब नया क्षेत्रफल आएगा। तो ये क्यों हुआ, वर्ग की भुजा को दुगनी करने पर क्षेत्रफल यहाँ पर चौगुनी हो गया, चार गुना। फोर देखिए बीस मीटर लंबी तथा पंद्रह मीटर चौड़े बाग का परिमाप है। देखिए परिमाप निकालते हैं चारों भुजा को प्लस करके, तो देखिए बीस मीटर और पंद्रह मीटर है, ठीक है, यानी कि क्या आयत है, तो बीस मीटर लंबा है, पंद्रह मीटर क्या है, चौड़ा है, ठीक है। परिमाप निकालिए तो सबको क्या करते हैं, इसको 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 क्या करेंगे, प्लस करेंगे, ठीक है। पंद्रह पंद्रह कितना, तीस हो गया, बीस बीस चालीस हो गया, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, पंद्रह पंद्रह तीस और ये चालीस हो गया, तीस चालीस सत्तर, तो सत्तर किसमें है, इसमें, ये में, तो ये आंसर हो गया। फिफ्थ क्वेश्चन है, आयतन की गणना होती है। तो आयतन की गणना यानी आयतन को निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं, तो क्या है, एक विमीय की, एक विमीय मतलब क्या, जिसमें सिर्फ लंबाई हो, समझे, सिर्फ लंबाई हो, तो एक विमीय, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वन डायमेंशनल। द्विमीय क्या होता है, दो, ठीक है, तो द्विविमीय, तो आयतन क्या है, द्विविमीय है। देखिए आयतन में क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई होता है, जिसमें सिर्फ लंबाई रहेगा उसको वन डी बोलते हैं, वन डायमेंशनल यानी एक विमीय। जैसे मान लेते हैं एक रेखा है तो इसमें सिर्फ लंबाई है, तो ये क्या है, वन डी में है, वन डी यानी एक विमीय है, वन डायमेंशनल। मान लेते हैं कि हम ऐसे बना दें, ठीक है, तो इसमें लंबाई है और चौड़ाई है, तो क्या हो गया, टू डी हो गया, ठीक है ना, टू डी यानी क्या, द्विविमीय, टू डायमेंशनल।
आयतन क्या है? त्रिविमीय। त्रि मीन्स होता है तीन, ठीक है। तो ये आयतन क्या है? त्रिविमीय। इसमें क्या है? इसमें लंबाई भी रहता है, चौड़ाई भी रहता है और ऊंचाई भी रहता है। तीनों गुणा करते हैं तब आयतन निकलता है। जैसे मान लीजिए कि कोई घनाभ ले लेते हैं, घनाभ, ठीक है, या फिर कोई घन ले लेते हैं, ठीक है, इसमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों बराबर रहेगा तो ये घन रहेगा, अगर अलग अलग रहेगा तो घनाभ रहेगा। तो ये तो घन लग रहा है, तो इसमें क्या है? लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ये ऊंचाई भी है, ठीक है। तो ये क्या है? थ्री डी में है, थ्री डायमेंशनल, त्रिविमीय है। तो त्रिविमीय आकृति का ही आयतन निकाला जा सकता है। तो आंसर हो जाएगा सी। आप जरा सोचिए कि एक वर्ग ले लेते हैं तो इसमें सिर्फ लंबाई है और चौड़ाई है, ठीक है, और लंबाई चौड़ाई दोनों बराबर रहता है, तो इसका आयतन कैसे निकलेगा? आयतन निकालने के लिए हमको लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई करना पड़ेगा, तो इसमें ऊंचाई है ही नहीं, तो कैसे निकलेगा? नहीं निकलेगा। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करें ताकि वो भी अच्छे से पढ़ाई कर सकें।